Hello everyone, welcome to coaching home 24। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, एक परिवार एक sarkari naukri yojana। तो मोदी सरकार द्वारा फ्रेंड्स देखिए, काफ़ी आपने यूट्यूब पे वीडियोस देखी होंगी कि एक परिवार एक नौकरी योजना कि हर परिवार को जो है एक sarkari naukri जो है वो दी जाएगी, हर एक सदस्य को नौकरी दी जाएगी। तो देखिए आज हम इस चीज़ का आपको जो है बिल्कुल रियलिटी बताएंगे कि क्या वास्तविकता में जो है ये चीज़ हो रही है, कि अगर ये चीज़ हो रही है तो कैसे इसके लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं, क्या आप सभी को पता है कि इसके लिए आवेदन क्या है, क्या इसके लिए शर्त रखी गई है, और अनपढ़ 8वीं पास 12वीं पास के लिए sarkari naukri जो है सरकार दे रही है। तो देखिए सब कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आप सभी को जानना काफ़ी ज़रूरी हैं, तो इसीलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है आप सभी के लिए। तो फ्रेंड्स वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके, और साथ में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जितनी भी वीडियोज़ आगे आएँ उन सभी की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि क्या जो है वीडियो ट्रेंड कर रही है यूट्यूब पर, जो आप सभी आप में से लगभग काफ़ी जो है ने देखी होगी वीडियो। देखिए तो देखिए आपको क्या बताया जा रहा है कि एक परिवार एक sarkari naukri एक नौकरी योजना, और देखिए इस प्रकार का कोई आपको फॉर्म बताया जा रहा है। और देखिए सबसे महत्वपूर्ण बात क्या रहती है, आप जितनी भी ऐसी वीडियोस आती हैं, देखिए ऐसी जो है एक sarkari naukri yojana या फिर ऐसा sarkari naukri yojana जितनी भी होती हैं, देखिए इन सभी की जो नोटिफिकेशन जो होती है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है गवर्नमेंट साइट पर आती है, क्योंकि इतनी बड़ी जो योजना है वो पूरे भारत के लिए लागू की जा रही है, तो वो उसकी जो नोटिफिकेशन है वो आप सबसे पहले तो आपको क्या करना होता है, उसकी जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक करनी होती है। तो देखिए इस प्रकार का आपको जो है फॉर्म बताया जा रहा है कि ऐसे आपको फॉर्म फिल करना है, और उसके बाद क्या बताया जा रहा है कि आवेदन करने की प्रक्रिया क्या है। तो इसमें देखिए कहा जा रहा है कि आवेदन करने की प्रक्रिया जो है वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों में है, और इनके लिए जो शुल्क है वो कोई भी शुल्क नहीं लिया जा रहा है। तो देखिए ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सी बात है कि इतने सारे जो है कैंडिडेट्स के लिए अप्लाई करेंगे और शुल्क कोई भी नहीं लिया जा रहा है। तो चलिए आगे देखिए और क्या यहाँ से देखेंगे। देखिए तो देखिए और क्या है कि योजना जो है 2019 और 20 का संपूर्ण विवरण। तो यहाँ से कंडीशन है कि आपके घर का कोई भी सदस्य sarkari naukri में नहीं रहेगा यदि आप हर एक सदस्य को जो है यहाँ से sarkari naukri मिलेगी। तो देखिए आप तो पहले जैसे वीडियो देखते हैं तो देखिए इतना समझदार तो हर कोई होता है, क्या ये सच बात मतलब रियलिटी में ऐसी चीज़ हो रही है कि नहीं। तो देखिए उसके बाद क्या कहा जा रहा है कि बेरोजगारों में जो परिवारों में एक सर जिनके कोई भी पद जो है, जो घर में कोई सदस्य sarkari naukri में नहीं है, उन्हें जो है यहाँ से sarkari naukri दी जाएगी, ठीक है। और देखिए आगे देखिए इंटरेस्टिंग बात क्या है आगे कि उम्मीदवारों को अपने मनपसंद क्षेत्र में नौकरी का, देखिए आपको पहले जो है क्या क्या सरकार फ्री में नौकरी देगी, आपके लिए कोई भी जो चार्जेस नहीं लगेंगे। उसके बाद आपको अपने मनपसंद क्षेत्र में नौकरी करने का मौका दिया जाएगा। आपका जो पे स्केल है वो भी मतलब जो बाकी जो उम्मीदवार होते हैं उनकी तरह होते हैं, जो इवन अनपढ़ है। आज की डेट में आप देखते होंगे अगर चपरासी या कोई फिर स्वीपर की पोस्ट भी निकलती है तो वहाँ पर जो है योग्यता वाले पीएचडी तक आते हैं। तो ये जो सरकार अभी नौकरी निकाल रही है उसमें कोई भी योग्यता नहीं मांगी जा रही है। तो आप खुद सोच सकते हैं क्या ये रियलिटी है कि नहीं। उसके बाद देखिए आगे भी यहीं तक हद नहीं है, इसके बाद क्या है कि दो साल का प्रोबेशन पीरियड भी इसमें रखा गया है, ठीक है। तो उसके बाद आप देखिए क्या ये तो सबसे जो इंटरेस्टिंग बात मेरे को लगी कि आवेदन कैसे करें। तो देखिए आपको बताया जा रहा है कि जो है सबसे पहले आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। तो देखिए वेबसाइट आपको कोई नहीं बताई जा रही है कि कौन सी वेबसाइट पे आप जाएंगे, कौन आपको कहा जा रहा है कि इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, ऐसा है वैसा है, परंतु आप कभी भी वीडियो चेक करते हो तो उसी समय आप जो है उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में चेक करें, अगर वो हो तो वहाँ से आप जानकारी प्राप्त करें, अगर नहीं है तो आप पहले ही मान जाएँ कि वो जो है रियल नहीं है, वो पूरी तरह से फेक है। और देखिए यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन करें, अगर आपको लिंक ही नहीं है तो आप रजिस्ट्रेशन कहाँ से करेंगे। और देखिए सबसे पहले तो आपको सही जो बात है, इस प्रकार की कोई भी भर्ती या कोई भी योजना नहीं निकलती है, इसलिए आप जो है इस प्रकार के उसमें झांसे में ना आए, ठीक है। तो आगे देखिए और पोस्ट कौन सी निकली है, देखिए पद का नाम है सहायक एमटीएस ग्रुप डी और पद जो है यहाँ से पचपन हज़ार के करीब। और योग्यता देखिए अनपढ़ योग्यता मांगी जा रही है ग्रुप डी और एमटीएस के लिए, और आठवीं और दसवीं पास योग्यता। ऑल इंडिया यहाँ से जॉब बताई जा रही है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल पूरी की पूरी तरह से ये जो फेक न्यूज़ेज़ होती हैं इनको कभी भी आप और आगे ना बढ़ने दें, ना शेयर होने दें, ठीक है, ताकि लोगों में इसकी गलत जानकारी ना जाए। तो देखिए यहाँ से है कि आप 18 से 40 साल के बीच हैं तो आपको ज़रूर सरकारी नौकरी दी जाएगी। सरकार के पास देखिए पहले ही नौकरियों की इतनी कमी चली है और वो फ्री में नौकरियाँ सभी को देगी, ऐसा तो कभी पॉसिबल नहीं हो सकता। और देखिए इसका चयन कैसा रहेगा, बिना परीक्षा और इंटरव्यू के, ना कोई परीक्षा होगी ना कोई इंटरव्यू होगा, जो इसमें आपसे सिर्फ आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन के। तो ये तो कभी भी कोई भी सिलेक्शन प्रोसेस नहीं हो सकता। काफ़ी बड़ा मजाक जो है आप सभी के साथ किया जा रहा है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स इस प्रकार की वीडियो के झांसे में ना आए कभी भी। तो इसीलिए हमने अपने चैनल पर पहली बार ऐसी कोई वीडियो बनाई है जिसमें आपको बताया जा सके, जागरूक किया जा सके कि कोई भी ऐसी जो है वीडियोज़ या कोई भी ऐसी सरकार द्वारा योजना नहीं चलाई जा रही है, कृपया इसके झांसे में ना फंसें। क्योंकि काफ़ी सारे जो है कैंडिडेट्स का हमें मैसेज आता है कि सर जो ये वैकेंसी निकली है तो इसके लिए हम अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए काफ़ी बार उनके रिप्लाई करना मुश्किल होता है, परंतु फिर भी उन्हें समझाया जाता है कि ऐसी कोई भी जो है चीज़ों पर आप विश्वास ना करें, अपनी जो है मेहनत करें और उसी के हिसाब से आप अपनी योग्यता के अनुसार अपनी जो सरकारी नौकरी लें। तो धन्यवाद फ्रेंड्स इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। तो एक परिवार एक sarkari naukri जो है पूरी तरह से जो है फेक है, कुछ भी इसमें कोई भी योजना नहीं चली है सरकार द्वारा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसलिए ये जो है इस पर आप विश्वास ना करें और अनपढ़ तो कोई भी नहीं है और इसके लिए कोई भी आवेदन ना करें। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसे लगी आपकी वीडियो, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी को इसके बारे में, रियलिटी के बारे में पता चल सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।